मूवी की शुरूवाथ में हम लोग एक एयर होस्टेस को देखेंगे, वो जब अपने प्लेन में ड्यूटी कर रही होती है, तब ही कुछ लोग उसे छेड़ते हैं, अपनी ड्यूटी के बाद वो एक होटल में रुखती है, इसके बाद जब वो सामने एक बार में जाती है, तब बहाँ उसे एक आदमी दिखाई दिता है, वो उस आदमी को देखकर उसकी तरफ अट्रेक्ट हो जाती है, इसके बाद ये दोनों ड्रेंक करते हैं, और कुछ देर बाद एना उसे अपने रूम में लेकर आती है, और अपने रूम का दरबाजा बंद करती है, और इसके ब लोग फिन नाम के एक लड़के को देखते हैं, जो की एर हॉस्टेस के पिछवाड़े को छूता है, एर हॉस्टेस का नाम एना था, फिन उनसे कहता है, मेरा हाथ गलती से आपको लग गया, इसके बाद एना मुस्कुराती है, और से कुछ भी नहीं कहती, एना को अच्छी जी से गुंती है कि एना के हाथ से टकरा कर वो जकमी हो जाता है, एना उसके पास आकर उससे माफी मागती है, और वो कहती है मुझे माफ करना, मेरा हाथ गलती से लग गया था, एना के इस बेहिबियर को देखकर हम लोग ये जानते हैं, एना बहुत ही तेज लड़की है, औ और इसे अपना बदला लेना आता है उसने जिस तरह इनको सबक सिखाया ये देखकर सबी लोग उसके लिए तालिया बजाते हैं कुछ देर के बाद इनका सफर खतम होता है और सारे क्रू मिंबर एक होटल में आते हैं एना भी इसी होटल में पहुच चुकी थी वो यहाँ कुछ भी पसंद नहीं आता इसलिए वो अब बाहर जाना चाहती थी इसके बाद वो तयार होकर एक बार में पहुच जाती है बार में उसे एक आदमी दिखाई देता है जिसका नाम जिमी था एना को जिमी बहुत पसंद आता है इसके बाद ये दोनों एक साथ बैठते हैं और ड्रिंक करते हुए बाते करते हैं जिमी उसे कहता है वो एक बिजनिसमैन है और वो पास के होटल में ही अकेला रुका है जब वो होटल का नाम उसे बताता है तब एना उससे कहती है वो भी इसी होटल में रुकी है एना को जिमी काफी समझदार लगता है इसलिए वो जि दरवाजे के पार देखने पर जिमी दिखाई देता है। जिमी को यहाँ देखकर आना बहुत खुश होती है। और दरवाजा खूल देती है। जिमी उसे कहता है जिमी उसे कहता है। एना को यहाँ कुछ समझ नहीं आ रहा था कि कल रात क्या हुआ था, वो याद करने की बहुत कोशचिश करती है, लेकिन वो कल रात बहुत नसे में थी, इसलिए उसे कुछ भी समझ नहीं आता, एना नहा कर अपने कपले बदलती है, वह इस लाज के बारे में सोंचने लगती ह वो इस लाज को बातरूम मिला कर बातरूम में छुपा देती है वो जैसे ही इस बातरूम से बाहर निकलती है तब उसकी नेजर बिस्तर की चादर पर पड़ती है चादर पर अपी भी बहुत सारा खून लगा हुआ था एना उस चादर को छुपाती है वो इस चादर को एक कोट कवर में छुपाने लगती है होटल के कमरे में पहले से ही कुछ कवर होते है और एना उसी कवर में उस चादर को छुपाती है वो जैसे ही इस कवर को अलमारी में रखती है तबी दरवाजे पर आर्ट होती है दरवाजे पर सफाई करने वाली एक लड़की जिसका नाम रेचल था वो एना से गंदे कपले और कमरे की सफाई के बारे में पूचती है एना उससे कहती है मेरे सभी कपले साफ हैं और मेरे कमरे को भी सफाई की जरूरत नहीं है से ठीकाने लगाए काफी सोचने के बाद वो इस नतीजे पर पहुचती है उसे लास को छुपाने के लिए काफी सारा समय चाहिए यही बात सोचकर वो अपनी एरलाइन को फोन करती है और वो उसे जूड बोलती है कि मेरी तब्यत खराब है और मुझे एक दिन की छुटी चाह टयार होकर बाहर निकलती है और वो यहां जमी के कमरे की तरफ बढ़ती है होटल बालों के बाहर कैमरे नहीं लगायाए थता कि लोग यहां बिना फिकर के आ सके एना जल्दी ही जमी के कमरे में पहुच जाती है वो यहां जिमी के बारे में जानना चाती थी क्योंकि अगर जिमी कोई मुझरिम होता तब वो कोई कहानी बना कर पुलिस से बच सकती थी वो इस खमड़े की तलासी लेती है यहां उसे जिमी का लाइसेंस मिलता है जिमी ने एना को अपना नाम और अपना काम गलत बताया था जिमी का नाम कुछ और ही था और वो एक अच्छा लेकक था जिमी का सच जानकर एना बहुत परिशान होती है तब ही अचानक उसे रात की बाते याद आती है वो देखती है रात में जिमी ने उसके साथ जबदस्ती करने की कोशिश की थी और अपने आपको पारे में कुछ ना जान सके इसके बाद वो एक प्लान बनाती है लेकिन इसके लिए उसे काफी सारा सामान चाहिए था इसके बाद वो सामान को खरीदने के लिए बाहर चली जाती है कुछ देर के बाद कैबिन नाम का एक प्लमबर यहां आता है और वो एना के कमरे को खोलत करती है लेकिन कैबिन सीधा बात रूम में घुश जाता है एना जानती थी कैबिन की नेजर जरूर लास फर पड़ेगी जिसके बाद उसे भी मारना पड़ेगा लेकिन इधर कैबिन जैसे ही टप की तरफ बढ़ता है तब ही उसका फोन बचता है ये फोन होटल के मैनेजर का वो कैबिन को बताता है बद वो ऊपर से आ रही मैनेजर की बातों को सुनकर कैबिन यहां से चला जाता है और वो एना के हातों से मरने से बच जाता है उसके जाने के बाद एना सामान को बाहर निकालती है जो कि वो बाहर से लेकर आई थी कुछी देर बाद वो तयार होती है और वो लास के पास जाती है, इसके बाद वो लास के टुक्रे करने लगती है, लास के टुक्रे करने के बाद वो बातरूम को पूरी तरह साफ करती है, ताकि उसके पीछे कोई सबूत ना रहे, एना छोटे छोटे टुक्रों को छोटे बैग में रख लेती है, और बड़े कहीं कोई खून का निशान तो नहीं रह गया है इसके बाद वो हर जगे से जिमी और अपने निशान खतम करती है जब वो पूरी तरह कंफर्म हो जाती है तब एना अपना छोटा बैक और बड़ा सूट केस लेकर कमरे से बाहर निकलती है एना यहां धीरे धीरे आगे बढ़ रही होती है लेकिन साथ ही साथ वो डर भी रही होती है और उसका दिल जोरों से धड़क रहा होता है उसे देखने वाली यह कभी नहीं सोच सकते थे कि इस खुशूरूत लड़की के पास अभी एक लास है इसके बाद वो कमरे की चावी होटल बालो को देती है और वो जैसे ही बाहर आती है उसकी नजर एक बड़ी सी गाड़ी पर पढ़ती है यह गाड़ी सीनियर सिटीजन को चुट्टी पर लेकर जा रही थी एना के टैक्सी को आने में अभी टाइम था वो मौका देखकर छोटे बैक्स को कचरे में फेक देती है इसके बाद उसकी नजर एक भुज़ूद चोड़े पर पढ़ती है वो उनके पास जाकर पूँचती है मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ बो लोग उसे बताते हैं हमारा सामान गाड़ी में रखकर हमारी मदद कर सकती हो इसके बाद एना उसकी मदद करने के लिए मौका देखकर अपना सूटकेस भी गाड़ी में रख देती है अब एना के पास कुछ भी नहीं था तब उसकी टैक्सी भी आ जाती है इदर एचल कमरे की सफाई करने के लिए आती है तब ही उसकी नजर कवर में रखे हुए चादर पर प्रती है इसके बाद वो उसे देखकर बहुत डर जाती है और यहाँ बो चिल्दा कर शोर मचाती है इदर एना अपने प्लेन में पहुँच चुकी थी और वो उस प्लेन को उड़ने का बेट कर रही थी तब ही पुलिस प्लेन में पहुच जाती है एना अपनी आखें बंद करके कुछ सोच रही होती है तब ही उसे याद आता है वो चादर कवर में ही भूल गई है अपनी गलती को याद करके एना बहुट डर जाती है तब ही एक पुलिस वाला यहां आता है और वो उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है पुलिस एना को गरफतार करने वाला था लेकिन एना मौका देखकर उसे भी जान से मार देती है कहानी के आखिर में हम लोग की यह देखते है पुलिस ने प्लेन को चारो तरफ से गेर लिया है एना बचने की बहुत कोशिश करती है लेकिन आखिर में पुलिस उसे पकड़ लेती है और यह मूबी यहीं पर खतम हो जाती है आई होप आपको एक्स्प्लिनेशन अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो पिलीज इसे लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में